करांती के लिए मशुहूर मेरट के हिस्से में कई मिशाल हैं जो इसे बैश्विक पटल पर अलग मुकाम दिला रहा है हिंदु मुस्लिमें एक्ता के रूप में माचंडी देवी और हजरत बाले मिया की मजार का किस्सा आपने चरूर सुना होगा आमने सामने मंदिर और मजार का गेट होने की वज़े से इसे एक्ता का अनोठा उधारन माना जाता है कुछ ऐसा ही नजारा मेरट के मुंडाली थाना चेतर के एजराडा गाउं का है को ऐसे गाउं से रूबूरू करवाएंगे जहां पर हिंदू-मुस्लिम एक तका परतीक है मैं बता दूँ आपको कि यहां पर 80% मुस्लिम और 20% हिंदू रहते हैं और अपने केमरा परसंट से भी बताना चाहूँगा कि यहां दिखाएं कि यहां पर जो मंदिर और मस्जिद की जो दिवार एक साथ मिल रही है वो अपने आप में एक आस्ट चरह रहे है आस्ट चरहनिक का एक वो है परतीक भी है कि मैंना लगातार हिंदू-मुस्लिम को लेकर कई सरकारे भारत में आई और चल भी नहीं है लगातार मुद्दे उठाती है कि हिंदू-मुस्लिम-मुस्लिम लेकिन यह गाओं उन सब बातों का खंडन करता है कि हिंदू-मुस्लिम एकता यहां पर अगर दिखाई जाए तो सबसे ज़ादा है यहाँ पर मस्जिद और मंदिर की दिवारें एक दूसरे से सटी हुई हैं और इसी के चलते यहाँ का नजारा बेहत अलग दिखाई देता है कहते हैं कि यहाँ पर मंदिर और मस्जिद तकरिवन 500 साल पुराने हैं यहाँ हिंदू समुदायों की अबादी लगवग 20% होने के बावजूद लोग एक दूसरे से संप्ताइक सवहार्द के साथ रहते हैं फते खान यहां का बास्ता उस टाइम का है यूपी के मेरट जनपत के हिस्से आने वाले इस नए और अनोखे कीर्थिमान की वज़े से यहाँ का एकता वो समाजिक सवहार्द पूरे जनपत में एक उदाहरन पेस कर रहा है ब्योर रिपोर्ट इरेडियो इंडिया मेरट